वैदानिक चेतावनी ये आडियो बुक कॉपिराइट अधिनियम के अंतरगत सरवाधिकार सुरक्षित है इस आडियो बुक के किसी भी अंश को बिना अनुमती के किसी भी माध्यम या अन्य रूप में पुनह प्रकाशित एवं प्रसारित नहीं किया जा सकता कुछ जिद्धी चराग ऐसे होते हैं जिने आंधियों में जलने का शौक होता है जिने वक्त के साथ चलना भी आता है और वक्त को बदलना भी ऐसे ही कदावर, महान, म्रदुभाशी, सरल, व्यवहारिक लीडर हैं श्री नर्सी ग्रेवाल जिन्होंने थल सेना के एक मामूली कर्मचारी से लेकर Great Network Marketing Company Secure Life के महनतम और लोगप्रिय लीडर वक्ता और लेखक के तौर पर अमिट पहचान बनाई है उनकी वानी, उनके शब्द, उनके विचार, उनका ग्यान, उनका प्रदर्शन अपने आप में एक धरोहर है जो चाहते हैं कि उन्हें Network Marketing Company Secure Life में महनतम मकाम हासिल हो धन दौलत, मान सम्मान, एश्वर्य, समय और धन की आजादी उनके साथ साथ एक हसीन लाइफ स्टाइल तो उन्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है तो आईए सुनते हैं Mercury Leader Mr. Nursi Graywal को और जानते हैं कि Network Marketing Business में सफलता कैसे पाई जाती है एक महान लीडर कैसे बना जाता है और कैसे अपने भीतर का हीरा तराशा जाता है दोस्तों सभी को मेरा नमस्कार दोस्तों मैं एक बात पुछना चाहरा हूँ हम लोग सारे excited हैं इसलिए इस बिजनेस में हैं ये बात बिलकुल सही है हम लोग सारे लोग माते हैं कि हम लोग excited है excited है हम लोग excited है और excited क्यों है इसके पीछे बात बताता हूं आपको कि जो आदमी आदमी में और कदू में क्या difference होता है एक ही basic difference होता है कि कदू कभी excited नहीं होता है और आदमी क्या होता है एक्साइटीड होता है आदमी एक्साइटीड होता है और कदू कभी एक्साइटीड नहीं होता है तो हम लोग और दूसरा इसका उल्टा करें तो क्या बोलेंगे जो एक्साइटीड होता है वही इंसान होता है और जो एक्साइटीड नहीं होता हो क्या आप लोग क्या मानते हैं कि यह सारे लोग जो भी जिन भी जिन लोगों के पारे में ने चर्चा किया और बहुत सारे लोग हैं जो अचीवर है मिस्टर हमपरगा जी, मिस्टर चत्रवधी साब, मिस्टर दसरच जी, मिस्टर अर्विन जी, मिस्टर आनन ठाकर, मिस्टर सारे के सारे लोग मतलब सक्सेस्पुल हैं हम लोग इनको मानते हैं कि सक्सेस्पुल है ऐसा सारे लोग मानते हैं? मैं भी मानता हूं दोस्तों कि यह successful है लेकिन हमारे अंदर और एक नए आदमी के अंदर या successful लोगों के अंदर और नए आदमी के अंदर एक basic difference होता है और वो difference क्या होता है? वो हमको पहचानना पड़े गा और वही différence जानने के लिए उसी difference को पहचानने के लिए आज हम इस matter के बारे में डिश्कस करेंगे और basic difference ये है कि जो भी successful लोग है उन लोगों ने जदा नो सुने है जो भी successful लोगों लोगों की केटे리 में आके खड़े हो जाएंगे तो यह basic difference है कि successful लोगों ने ज़्यादा नो सुने हैं और अब ही जो शुरुआत कर रहे हैं अगर वो भी नो सुनेंगे तो वो भी success हो जाएंगे एसा यह system है ऐसा यह business है और कोई difference निये अगर आप बात कर जो इससा कोई भी benda नहीं है उन्होंने ज़्यादा नो सुने है और अपने फोकस किया है काम किया उन्होंने और हम लोगोंने क्या है कि अभी नो सुनना हमारा बाकी है येस हमारे नो सुनना बाकी है और एक बड़ा से बड़ा चैलेंज इस बिजनेस में अगर हम चैलेंज बोलें सबसे बड़ा चैलेंज क्या है एक ही चैलेंज है कि लोग ना बोलते ह आगर लोग ना बोले तो मज़ा आजाएगा, आजाएगा नहीं आजाएगा, मज़ा आजाएगा, लेकिन लोग ना बोलते हैं, और हमको ऐसे लगता है यार ये बात फेर नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है, लोगों को तो सारे को हाँ बोलना चाहिए, लेकिन दोस्तों कु ऐसा होता है तो यह कुछ रूल है तो है सअ क्यों कोई भी कुछ रूल है और उपला रूल क्या है SW5 rule क्या rule है SW5 rule हम लोग सारे के सारे بार बार उस training में समझते हैं आर या जो लोग भी training attend करते हैं इसको जानते तो हैं लेकिन मानते नहीं जब हमारे को कोई no बोलता है हमारे को कोई rejection देता है हमारे को कोई neletzt करता है हमारे को तुरंट result नहीं देता है तो हमको लगता है यार ये बात सही नहीं है ये बिजनस कही नहीं फैल हो रहा है लेकिन उसको ये नहीं मालूम है कि जैसे गुरत्व inherent का rule काम करता है गुरत्व propulsion का का सिदांत काम करता है ऐसे यहां पर भी SW5 का rule काम कर रहा है SW5 rules क्या बोलता है कि कुछ लोग आएंगे, कुछ लोग नहीं आएंगे, कुछ लोग नहीं आएंगे, और कुछ फरक नहीं पड़ता उससे, कुछ फरक नहीं पड़ता, कुछ लोग वेट कर रहे हैं हमारे लिए, इसलिए कुछ नहीं कुछ काम करना चाहिए, इसको अगर इंगलिस में बोले त तो कभी भी जिन्दगी में अपने को दुख नहीं होगा कोई भी आदमी प्लान देखने के बाद रिजेक्ट करेगा तो अपने को कोई रिजेक्शन की कोई प्रॉलम नहीं आएगी और हम बिजनेस में बने रहेंगे दूसरी बात नॉर्मली SW5 रूल के इलावा मार्किट में एक रूल काम करता है 10 10 6 4 1 10 आदमी से आप बात करोगे 6 लोग आपकी बात सुनेंगे 4 लोग उसमें से आपको टाइम पे मिल पाएंगे और एक आदमी आपको उसमें आपको रिजल्ट देगा आपके साथ में जोइन करेगा लेकिन क्योंकि हमारी अपोर्शनी इतनी बढ़िया है यहां पे लगाने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं है और पाने के लिए बहुत कुछ है इसलिए यहां पे जो यह रूल है थोड़ा अपर साइड में काम करता है यहां पे दस, साथ, दस, साथ, छे, तीन का रेशो आता है या छे, दो का रेशो आता है दस, साथ, छे, तीन का रेशो आता है दस में से तीन लोग भी जोइन करते हैं और दो लोग भी जोइन करते हैं हमारे साथ ऐसे हो जाता है? मेरा मानना है कि ऐसा होता है हमारे साथ में लेकिन कई लोग सोचते हैं कि नहीं इसमें जो भी हमारी प्लान देखे वो सारे के सारे ज्वाइन होने चाहिए लेकिन ये प्रैक्टिकल बात नहीं है कारण क्योंकि सिद्दान तो हमेशे काम करते है SW5 rules हमेशा काम करेगा 80-20 का rule हमेशा काम करेगा 80-20 का rule क्या बोलता है कि अगर आप 100 लोगों को कोई भी बात बताओगे तो 80 लोग उस चीज़ को निगलेट कर देंगे और 20 लोग उस चीज़ का फायदा लेंगे ऐसा 80-20 rule है और ये rule जो सिद्धानत है काफी दिनों के experience के बात बनते है लेकिन हम क्या करते है उन सिद्धानतों को भूल के और अपने आपको दुखी होना महसूस कर देते है और हमको लगता है ये business नहीं चलेगा लेकिन ये business जिन लोगों के साथ भी चला है या जो लोग भी success हुए है उन्होंने इस रूल को समझा है और अपने दिल को बरकार रखा उन्होंने बुरा नहीं माना उन्होंने होसला नहीं छोड़ा और वो काम करते रहें और आज वो सारे के सारे लोग successful है और example आपको stage बे देखने को मिलते हैं आपको उनके जब बड़े बड़े function में अटाइंड करते हैं तो वहाँ पर देखने को मिलते हैं सारे लोगों को हमारे को बार बार से सारी चीजह मिलती रहती है लेकिन एक बात और मेरे जहन में आई थी मेरे को यह लगा था कि यार अगर सच मुच में ऐसा हो जाए कि जैसा लोग बोल रहे हैं कि सारे लोग यस बोलने लग जाए तो कैसा रहेगा मज़ा आ जाएगा लेकिन इससे एक खुदरत का कानून 80-20 रूल और SW5 रूल तो टूटे गाई लेकिन एक बात और हो जाएगी कि ये जो सिस्टम है इस दुनिया का जो सिस्टम भगवान ने बना रखा है वो कॉलाप्स हो जाएगा हो जाएगा क्यों हो जाएगा उसके पीछे काल ने क्योंकि अगर सारे लोग हाँ बोलते जाएगे तो आप बताओ 2 को 4, 4 को 8, 8 को 16 और एक करोड को 2 करोड को 4 करोड बनाने में कितनी देर लगेगी मुश्किल से जो प्रिथवी की जितनी जनसंग्या है दो चार वीक में या दो चार महिने के अंदर सारी सारी समप हो जाएगी और जब सारी समप हो जाएगी तो फिर बाद में बाकी बारे लोग कैसे जगाइन करेंगे ज़एन कर पाएंगे फायदा ले पाएंगे तो दोस्तों हम क्या चाहते हैं हमारा सिस्टम लोंग टर्म और बढ़िया तरीके से चले और जो कुदुरत ने जो कानून बना कर रखे ह या जो प्रकृतिने जो अपना रूल्स पना रखे है और रूल को भी चलते रहे हम लोग ऐसा चाहते हैं अगर हम लोग ऐसा चाहते हैं तो हमारे को विश्वास करना पड़ेगा दूसरी बात हमारे को एक बात और मैसूस होती है कि साब इसमें बिजनेस में लोग विश्व कर लेंगे तो हम लोग इस बिजनेस में यहां पर कोई प्रोडेक्ट नी बेजते हम लोग बेसिकली क्या बेजते विश्वास बेजते हैं लेकिन पहले हम लोग क्या सोचते हैं कि लोग पहले विश्वास कर ले हम बाद में करेंगे लेकिन हमको करना क्या पड़ेगा पहले हम को अपने उपर विश्वास करना पड़ेगा system पे business पे विश्वास करना पड़ेगा और फिर लोग हमारा विश्वास करेंगे जब हम regular इस चीज में लगे रहेंगे तो में को regular इसमें लगा रहना चाहिए अयसा मैं सम знता हूं लगे रहना चाहिए और हमको लोग नौ करते हैं और लोग करते हैं तो लोग सोचते हैं कि यार लोग हमारे कोई नो क्यों बोलते हैं लोग हमारे कोई नो क्यों बोलते हैं और हम ही ऐसे आदमी हैं जिनको लोगों ने नो बोला है जितने भी लोग पहले सक्सेस हुए है जैसे हम जितने भी सक्सेसफूल लोगों की लिस्ट उठाए लगता है चत्रवेजी साब को किशी ने नो नहीं груп जीन शाब को किशी ने नहीं लो राइ Of ऑम्परकाजी को और नहीं बॉला ह fifty already now और ये तो ये और हम लोग तो एक एग इसान है सारे के सारे हम और आप तो इनसान है लोगोंने तो rejection करने में और लोगों के बात सुनाने में भगवान तक को भी नहीं छोड़ा आप बताओ भगवान स्री राम को लोगों ने बखसा था क्या लोगों को लोगों ने नहीं बखसा भगवान स्री राम को लोगों ने नहीं बखसा किर्शन जी को लोगों ने नहीं बखसा गुरु नानिक जी को, लोगों ने नहीं बखसा इसामसीजी को, सारे लोगों को ताने मारे, उनको रिजेक्ट किया, उनकी बात को धुकराया, लेकिन उनकी बाते तो बहुत बड़ी थी, उनके पास इतनी बड़ी बाते थी कि आदमी की सारी सुदर सकती है तो उनकी बात को जब रिजेक्ट कर सकते हैं तो हमारी बात भी रिजेक्ट हो सकती है तो हमने चिंता नहीं करनी है और अगर हमारी कोई बात रिजेक्ट होती है तो आपने ये सोचना है कि जो भगवान लोगों की बात भी रिजेक्ट कर दिया तो लोग अगर ह एक बात पूछता हूँ कि भगवान ने अगर भगवान अगर भगवान हमको चाहता तो चार पैर पर बना सकता था कि नहीं बना सकता था एस और नो बना सकता था मुझे लगता कि बना सकता था लेकिन हमको भगवान ने कितने पैर पर बनाया दो पर बनाया इसका मतलब थाधै शहाता है कि हम जीन्दगी में सपल हो हम अपने ड्रीम देखे हम अपने ड्रीम पुरे करे हम जिन्दगी में ओ सपलता पाएं जो सारी चीजय हम सोच ते इसलिएבחवान दोपे रोप हमको पना था शो और बगवार ने एक काम ओर किया, दो पेरों पर बना दिया, और एक बात और लगा दिया, कि हर एक आदमी को, जो भी आदमी दो पेरों पर पैदा हुआ है, चैवो लेडी ओ जेंट्सो, उन सब को इस जिन्दगी में, इस दुनिया में सफलता लेने का पूरा हक है, लेकिन उ उसको अपने हिस्से की नो सुननी पड़ेंगी, उसको अपने हिस्से की नो सुननी पड़ेंगी, और अगर उपनी हिस्से की नो सुन लेगा, तो उसके बाद उसको सफलता मिल जाएगी, लेकिन एक कंडिशन और लगा दी, कि उसने यह नहीं बताया, कि किसी को तीन नो के चुलिक में हुईनों बनाद दिया कि सेच तो मिलेगी लेकिना अपने हिस्ते की नहों सुनने के बाद सक्सेस मिलेगी। हमको नहींरम हमारे बीशनों के बाद सटे सोल मिलने वाली है। या पचास के बाद या साठ के बाद या 80 के बाद या 90 के बाद लेकिन एक बात हमको अगर मालूम है कि सक्सेस तो मिलने वाली है तो नो को जल्दी खतम करना चाहिए हमको और जल्दी खतम करना है तो एक ही तरीका है कि जो काम इस सिस्टम बोलता है जो काम करने के लिए हमको आगे बढ़ना चाहिए जिस काम को बार-बार करना चाहिए उस काम को हमने बड़े दिल से तहे दिल से जल्दी जल्दी करते रहना है और फास्ट करना है ताकि जल्दी से जल्दी हमारी नो खतम हो और हमारे को सक्सेस मिले क्यों क्यों कि भगवान चाहता है हम सक्सेस हो इसलिए उन्होंने हमको कितने परफ़ बनाया दो पर बनाया अभी दूसरी बात बड़ी सबलता की सुरुवात भी कहा से होती है आप देखो बड़ी सबलता की सुरुवात नो से होती है बड़ी से बड़ी सबलता की बात करें बात करें चदरवेदी साब की उनको भी शुरुवात में नो मिले थे बात करें जेन साब की उनको भी शुरुवात में नो मिले थे और मैं अपनी बात करूँ तो मेरे को भी शुरुवात में पांच लोगों ने मना कर दिया था नो किया था मैं हर फंक्षिन में डिस्कस भी करता हूं इस बात को लेकिन उर पांच लोगों की नो को लेके मैं चाहता तो दिल तोड़के बैठ सकता था लेकिन मैंने सिस्टम को समझा सिस्टम की बातों को समझा सिस्टम के रूल को समझा प्रकृति के नियम को समझा इसलिए मैं इस बिजनिस में लगा रहा और एक बात जो मेरे अपलाइन ने सिखाई थी, इस सिस्टम ने सिखाई थी, कि हम लोगों का काम है, लोगों को इन्फोर्मेशन देना, और लोगों का काम है, उसका डिसीजन लेना, यस करना या नो करना, आज जोएन करना, या एक अपते के बाद जोएन करना, लेकिन हमां कांस्टेंटली प्रोफेसली तरीके से इन्फोर्मेशन दे, उनका फॉल अप करें, और उनको सारी जानकारी देने के बाद, डिसीजन उनका रहेगा, हमारे को उनके डिसीजन से, ना तो बहुत ज्यादा कोई गम होगा, ना कोई बहुत ज्यादा खुशी होगी, बस हम तो अपना काम करते जाएंगे, क्योंकि सपने हमारे है, जिन्दगी हमारी है, ड्रीम हमारे है, और हमको ही इसलिए लगातार अपना काम करता रहना पड़ेगा, और एक बात सारे लोगों को सायद मालूम होगी लेकिन कुछ लोग आज नहीं है उनको भी मैं शेयर करना चाहूँगा कि हमने तो नो की चिंता किये बगर एक ही काम करना है कि information देते रहना है और इस dialogue को पक्का दिमाग में बेठा लेना है कि आए तो best नहीं तो next आए तो best नहीं तो next आए तो best नहीं तो next बस बताते जाना लोगों को और बिल्कुल भी नो की चिंता नहीं करना है अब ही आप देख सकते हैं example कोई भी लड़का है अगर किसी लड़की को परपोज करता है कि मैं आप से साधी करूँगा तो कोई भी शुरुआत मुझे नहीं लगता कि लड़की बोलेगी कि हाँ आप बिल्कुल चलो मैं भी सोत रही थी ऐसे कर लेते शुरुआत में जरूर उनकी नो से सुरुआत होती हो बाथ मैं सोचते हैं थुड़ा भी मैं जानती है इसके बारे में घरवालों से सला lenंगी यह लूंगी यह लूंगी इनफोर्मेशन लूंगी यह करूंगी 9 शुरुआत होती है voted आप साथ जनाम का जो रच्टा होने वाला है उसकी सुरुवात कहां से हो रही है नो से और जिंदगी में जहां पूरी साथ जन्मों का अमीरी आने वाली है साथ जन्मों तक या साथ बीडी तक अमीरी आने वाली है तो उसकी सुरुवात भी नो से होनी चाहिए कि नो से डंड़ना चाहिए अपने को नो से डंड़ने की ज आप देख सकते हैं, जब भी कोई बड़ा काम या बड़िया काम अम करते हैं, तो हमारे खोड रस्ते में कुछ बाधाई आती हैं. बाधाई क्या आएगी? बादाई क्या आएंगी कि कोई भी काम करेंगे हम लोग कोई भी काम करेंगे तो जैसे हमने अगर रोड पे जाना है तो रोड में गड़े ब्रेकर आते हैं यस और नो अगर कहीं पर गड़े नहीं है उस रोड पर एड़ लाइट एती एंगो कई लोग सोचे होंगे यार रोड बे तो आती है लेकिन ट्रेन में कुछ निया टावकटे ब्रेक नहीं आते लेकिन ट्रेन में भी खाते हैं रेड़ सिग्नल आते आते और अभि कुछ होनी चाहिए ठीक है तो जब एक बात बताओ कैसा भी हम कोईसा भी रस्ता अपनाए तो ही चाहिए ट। पर ना अगर फिड़ फेस करनी पड़ती है तो अपने को जिन्दगी में सफ़ल होने के लिए यह पता लगाना पड़ेगा या यह मानना पड़ेगा कि हमारे को कुछ न लोगों सोचेंगे एक बात पूछता हूं तो आपने भारे में ज्याधा चिनता होती यह लोगों को अपने बारे में ज्याधा चिनता होती है अपने बारे में जयादा चिनता होती है लोगों को तो हमारे बारे में किसी को सोचने की फुर्षत नहीं है लेकिन फिर भी फिर भी दूसरे के बारे में चिनता करने लग जाते हैं मैं एक वरतान्त ब motorदाता हूँ एक आदमी एक नोजवान आया और उसने पूछा कि भाई साथ टाइम क्या हो गया है तो उसने बोला मैं टाइम नहीं बताऊंगा तो इस जवान नोजवान ने पूछा कि भाई साथ आपके पास गड़ी है आप आसानी से टाइम देखना आता भी है आपको आप टाइम बता रहे हैं तो मैं आपको टाइम बताऊंगा तो आप मेरा नाम पूछोगे आप मेरा नाम पूछोगे तो मैं आपका नाम पूछोगा और आप फिर हमारी आपकी दोनों की दोस्ती हो जाएगी आप मेरे घर आएंगे मेरे घर आएंगे तो मेरे घर पे सुंदर कन्या है आप उसको और बातचीत करने के बाद उससे सादी का प्रस्ताव पेस करेंगे और मैजसे लड़के से अपनी लड़की की सादी नहीं करना चाहता जिसके आध में घड़ी भी नहीं हो तो क्या ताइम बताने में इतनी बाते हो सकती है हम लोग ऐसा शोचना चाहिए नहीं शोचना चाहिए मुझे ऐसे लगता है नहीं शोचना चाहिए लेकिन हम लोग जरू सोचते हैं बहुत सारे डर और भेम हमारे मन में पालते रहते हैं बहुत सारे डर हैं बहुत सारे मन में हम पालते रहते हैं हम सोचते हैं कि यार ये कोई चोटा बोटा काम है मैं आप से पूछता हूँ कि लोगों की जिंदगी बनाना बड़ा काम है नोग है इस दुनिया में उनका distribution का network marketing का network manufacturing नेटविक नेटवर्ग है और नेटवर्क ही बनाते हैं और हम लोग भी क्या बना रहे हैं डवर्ट बना रहे हैं तो हमको क्या करना चाहिए हम को भी एक ही काम करना चाहिए दिमाग कोई बह्म नहीं पालना चाहिए और दिल खोल के अपने बिजनस में जो करना है जैसे यहाँ पर हमारे सिस्टम ने और हमारे ग्रेट अप्लाइन लोगों ने बताया है कि हमको यह 8 स्टेप है 8 स्टेप का गुरू मंतर की तरह है इसको गुरू मंतर मान के इसको फोकस करके अभी आप बताएं चिंता करने बहर जाएंगे तो काम हो जाएगा क्या काम नहीं होगा लेकिन अगर हम काम करने में लग जाएं तो चिंता करने की जुरूत पड़ेगी चिंता करने की बिल्कुल भी जुरूत नहीं पड़ेगी और दूसरी बात हम लोग क्या करते हैं हमारे अगर हम देखे तो ऐसा सिस्टम है जिसने सत्र से जदा सक्सेसस कि बाच कर रहे हैं लोग सत्र से जदा डायमड्यट दे चुका है तो शिस्टेम कोई डाउट करने की जुरूत है कि सिस्टम डायमड्यड बनाएगाई यह भीड़िया परचाह những सत्रिक्ouse कि दो लाख रुपए सफ्ता अगय कामाते रहेंगे तो उसमें कोई डौट नहीं लिए लेकिन हम लोग क्या करते हैं फिर विड़ाउट करते हैं अगर system पे कोई doubt नहीं है, opportunity पे doubt नहीं है, apply नहीं पे कोई doubt नहीं है, तो doubt करने के लिए कोण आदमी बचेगा, यह की बचेगा? और हो कोण है हम लोग? अगर हम अपने उपर doubt करेंगे, तो कभी success हो नहीं पाएंगे, यह बात मानने की बात है? तो इसलिए हमको क्या करना चाह चाहिए कि कभी भी हमको अपनी काबिल्यत पे क्यों? डाउट नहीं करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमको भी बगवान ने बनाया है, उपर वाले के प्रोडेक्ट के उपर, या उपर वाले की manufacturing के उपर, कोई भी doubt करना अच्छी बात नहीं है, सही है? आपने doubt नहीं करना है, और no सुनना है, और फकर के साथ सुनना है, लेकिन no सुनने के लिए क्या करना पड़ेगा अपने को, ये समझने वाली बात है, no सुनने के लिए क्या करना पड़ेगा? कि no सुनने के लिए हमारे को अपनी self image को हाई करना पड़ेगा, छोटे बच्चे देखना आप कभी नो नी सुन सकते, बहुत छोटे बच्चे जो है, अगर उन्होंने बोल दिया, वो चाहिए तो चाहिए, उनको नो सुनने की आदत नी है, लेकिन हम तो मेचर्ड हैं, बिजनसमेन हैं, और हमको अपनी जिंदगी बनानी है, तो हमारी सेल्फ इमेज ऐसी होन से कोई बहुत ज्यादा फरक नी पढ़ना चाहिए, क्योंकि हमारी जिंदगी की कमांड हमारे आत्म होनी चाहिए, और इसलिए इस बिजनस में जो बहुत सक्सेस्फुल लोग है, वो बोलते हैं कि नो सुनने की ताकत उनी में होती है, जिनकी आतम छवी, सेल्फ इमेज ताकत कहां से मिलेगी, सबसे ज्यादा तो हमको ताकत मिलेगी, ज्यादा से ज्यादा सिस्टम के बारे में सीखने से, एक बात बताएं, खाली बोरी कभी खड़ी हो सकती है, मुझे लग रहा कभी खड़ी नी हो सकती, क्यों, क्योंकि उसके अंदर कोई नोलेज नी है, उसक कि सेल्फ इमेज थोड़ी हाई हो जाती है उसको लगता है कि वेस्टक अगले बारा डॉक्टर है लेकिन इस प्लान फोल्डर का डॉक्टर मैं हूँ इस प्लान फोल्डर के बारे मैं ज्यादा जानता हूं इस सिस्टम के बारे मैं ज्यादा जानता हूं तो सेल्फ इमेज कि हम लोग ज्यादा से ज्यादा सिस्टम के बारे में सीखें। और सिस्टम के बारे में सीखने के are जेखने के दो लेक Bitte डिए हैं हर बार बार ट्रेनिग में झाएं इंडा लिटाGame्रेश मिटिंग में जाएं लीडिसमित्रीम कि अगर हम वेन्यू पर फंक्शन पर जाएंगे तभी हमारे को टीचिंग मिल सकती थी, एजुकेशन मिल सकती थी, लेकिन ये बीबी एस रूपी जो बाहर आई है, जो गंगा आई है, एक गंगा से तो जब हम दाड़ी बना रहे होंगे, तो भी सिक्षा मिल रही होगी, क्यो कि हमारे बाथरूम और हमारे घर तक की जो एजुकेशन देने का जो बंद बस्त किया है, इस बीबी एस ने किया है, मैं चाओगा इसके लिए जोड़ रताले होजागे, जोड़ रताले, तैंक्यू, लेकिन ये बीबी एस की कैसट, या बीबी एस की जो भी प्रोड़क्ट उनसे मिलके CP आप कर लेते हैं तो हर में ने कोई ने कोई टूल आपके घर पे आता रहेगा और successful लोग आपके घर पे आके आपको शिखाएंगे बताएंगे कि आपको कैसे success लेनी चाहिए तो अगर हमारे को कोई भी successful आदमी हमारे घर पे आकर अगर हमको समझाता है बार बार बताता है और जब भी हम बटन दबाएंगे तब हो बोलेगा तो हमारे success लेना आसान हो जाएगा हमारे success लेना जरूर आसान हो जाएगा दूसरी बात हमारे को जो सेल्फ इमेज हाई करने का एक बढ़िया तरीका और है कि हम अच्छे कपड़े पहने अच्छे कपड़े का मतलब हम फॉर्मल ड्रेस में रहें पैंट पहने लाइट कलर की साट पहने डार्क कलर की और शूज पहने तो पोलिस वाले पहने एक बात है एक बात आए एक आजमी का पजामा फटा हुआ है आदा पैंट फटी हुई है और किसी के सामने खड़ा है वो अपने बारे में उसकी क्या राय हो सकती है बहुत घडिया राय या जूते पैंट और बढ़िया लाइट कलर की साट और डार्क कलर की पैंट पहन रखी है अच्छी तरह के से बाल सवार के रखे है और अच्छे पोलिस जूते पहन रखे है तो उसकी अपने परती जो राय होगी मेरे ख्याल से अच्छी होनी चाहिए तो अच्छी राय ब साथ रहें अमीर लोगों के साथ रहें अच्छे लोगों के साथ रहें पॉजिटिव सोचने वाले लोगों के साथ रहें और सक्सेस्फुल लोगों के साथ मेरे और सक्सेस्फुल लोगों का साथ कैसे मिलता है हमारे को जब हम प्लान में जाएंगे ट्रेनिंग में जाएंगे से फंक्षन में जाएंगे और उनकी सीपी के मादम से उनको घर पे उनकी डिवीडी और सेटी सुनेंगे सब्सक्राइब हो पाएगा और यह सारी चीजें हम कर सकते हैं दूसरी बात हम एक बात और देख सकते हैं एक बार मिस्टर फोड मिस्टर फोड अका नाम आप लोगों जेसे पर जो एक दिन आपने आप में इसुस हुई थी क्या गलानी में भी कि उसके सामने जो खड़ा था बंदा उसूटिड बूटिड था और वह बहुत ही कैज्वल ड्रेस में नॉर्मल ड्रेस में था तो उसको उसने उसने डिसीजन लिया था कि आज के बाद मैं आपने आ बढ़िया dress और बढ़िया get up में रहता है तो वैसे वैसे उसका जो self image है बढ़ती रहती है और आगे बोड़ता है दूसरी बात self image को high करने का एक और तरीका बढ़िया यह है कि हम successful लोगों की story को पढ़े successful लोगों की story जिनको बहुत बढ़ी सबलता ली है जैसे मालों बड़े-बड़े लोग जिनका भी हम बात करें Abraham Lincoln की बात कर ले हम और बड़े-बड़े लोग जितने भी हैं वे हैं जो किसी के field के भी successful लोग है और अगर networking के successful लोग है तो उनके जरूर पढ़े उनकी success story को सुनना है पढ़ना है लेकिन हम लोग जो picture के hero hero नहीं है उनकी success story की नहीं बात कर रहा हूँ मैं success story की किसकी जो real जिन्दगी के hero जैं उनकी success story को पढ़े तो हमारी ना सुनने की तागत और ज़्यादा आ जाएगी यानि कि self image आई हो जाएगी कुछ लोग क्या करते है पहला target आया उसमें भी थोड़ा कोशिस किया छोड़ दिया फिर next target आया थोड़ा कोशिस किया छोड़ दिया फिर next target आया थोड़ा कोशिस किया छोड़ दिया ऐसे नहीं करना हमने क्या करना है कि कोई भी target आए एक target goal बना ले और उसको अचीव करके दिखाएं, चायो गोवा का target मिले, चायो कोई भी मिले, छोटे से छोटा target जीत सकें, या बड़े से बढ़ा, हमको अपना target जीतना चाहिए, अगर हम छोटा छोटा target भी जीतेंगे, तो हमारी self image, या हमारा विश्वास है, जो confidence है, बढ़ेगा, बढ़ जो लोग ना बोलते हैं यह ना बड़ी है यह हम बड़े हैं लेकिन कई लोग क्या करते हैं ना को बड़ी बना देते हैं और हमारे अपने आपको छोटा बना लेते हैं लेकिन हमने क्या करना है आपने आपको बड़ा रखना है और नो को क्या करना है छोटा करके रखना है नो हमने रिसेंट लिए भी मिस्टर संजे जैन जी से सीखा है कि समय पर रहें ताइम पर रहें अभी मानलो कोई मीटिंग है अगर हम लेट आए हैं भागते दोड़ते पीछे से तो कैसी इमेज रहती है थोड़ा थोड़ा तर्सा लगा रहता है कभी गुषने का मोखा मिलेगा आप आँगा और नहीं आप आँगा लेकिन अगर हम सारी जगे पर जब भी कोई मीटिंग होती है प्लान होती है ट्रेनिंग होती है फंक्शन होता है अगर हम समय पर जाते हैं तो हमारी सेल्फ इमेज क्या होगी बढ़ेगी क्योंकि उसमें भी आपने छोटा तार्गेट अचीव कर लिया कैसे साड़े ग्यारा बजे पहुचने का टाइम था और साड़े ग्यारा बजे तक वहां पहुच गहें तब तार्गेट अचीव हो गया अब जब जब भी हम कोई भी छोटा से चोटा तारगेट बनाएं और उसको अचीव करें हमारी सेल्फ इमेज आगे बढ़ती जाएगी दूसरी बात नो बोलने से किसी का कुछ भी नुक्षान होता नहीं है आप बताएं मैं आप से सारे लोगों से एक बार विनित्ति करता हूं कि आप लोग पूरा जोर लगा के और मुठी बांद के एक बार नो बोलना है और नो की क्या एफेक्ट आए यह हम देखेंगे सारे लोग एक बार मुठी बान ले और सारे लोग जोर से बोले नो फिर बोले एक बार और एक बार और देखो इतने लोगों ने ना बोली टाई भी नहीं हली हिली क्या तो कोई फरक पड़ता हुआ है जब उस एक आदमी की नो से काय को गवराते हैं जब क्यों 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 कि हम लोग हिलने के लिए नहीं आए इसमें लोगों के हिलाने के लिए आए हैं येस हिलाने के लिए हैं हिलने के लिए नहीं आए हैं दूसरी बात हमने लोगों से बात करने में गबराना नहीं है और नो के रिजेक्शन से डरना नहीं है कारण मों उसका एक बहुत बड़ा बहुत बढ़िया बात आपको बताता हूँ, एक बंदे का Guinness Book of World Record में आ गया नाम, और उस बंदे का नाम किस में था, नेगेटिव साइड में था, किस में था, कि वो बंदा सबसे जादा लवर थी उसकी, किस की थी, उसकी सबसे जादा लवर थी उस बंद लगे, यहां पर भी कई सारे यंगेस्टर बेठें, उसोच रहे होंगे, यार क्या पूछ ले, ओपन दा, हमको मिल जाए ता हमारा भी कुछ काम चल सकता है, तो उस बंदे को पत्तर का चले गए और इंट्रू लेने लगे, इंट्रू लेने लगे, और उस बंदे का नाम थ लवर्स के मामले में, आपने इतनी लवर्स को कैसे बनाया, क्या आपने टेकनिक यूज की, क्या आपने, मतलब उस में, आपने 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 सुधार लाए, क्या क्या आपने, क्या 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 मैनित की आपने, तो सारे लोग जाना चाह रहे हैं, कई लोग तो दिल थोड़ करहा एक ही लाइन में जबाब दिया कि मेरा जो भी वर्ड रिकोर्ड बना है जो भी मेरे को अचीव मेंट मिला है या जो भी मेरे 720 लवर बनी है उसके पीछे एक ही कार्ण है कि मैंने उनसे बात किया मैं घबरा ली कि ना बोल देगी या क्या बोल देगी मैं लेकिन मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं विजनिस के लिए बात करना है negative side से नहीं positive लेना है इसको सही है मेरे को मानने वह सारे लोग लेडर है यहाँ पे इसको positive लेंगे दूसरी बात आपके जो हाथ में है बहुत बड़ा business है बहुत बड़ी opportunity है आप कभी भी अपने आपको हीन बावना मत समझे आपके पास इतना बड़ा मोका है अगर सही जगे पे आपने इस information को डाल दिया तो पता नहीं हो बंदा कहां से कहां पोच जाएगा और आपका और आपकी ओबंदा खुद और उसकी आने वाली पीडियां आपका कभी ऐसान नहीं चुका पाएंगी आज की डेट में मैं आपनी बात करता हूँ मेरे को यह opportunity दिखाई उंपरगा जी ने क्या मैं उंपरगा जी का मैं और मेरी पूरी generation साथ वीडियां कभी उनका ऐसान चुका सकती है कभी नहीं चुका सकती उंपरगा जी को भी दिखाई यह information जेहन साब ने तो जेहन साब के करते के हैं उंपरगा जी बिल्कुल है तो आप भी अगर किसी को दिखाऊगे और आपके दिखाने से कोई आदमी सपल होगा तो आपका भी वो करते के रहेगा वो करते के रहेगा क्योंकि आपने इतनी बड़िया information को दे दी है और एक बात और भी है कितनी भी बड़िया चीजों बिजली का कोई आदमी उपियोग करता है पंखा चलाता है एसी चलाता है सब कुछ फ्रीज चलाता है रेफ्रिजेटर चलाता है सारी चीज़े चलाता है और कोई आदमी क्या करता नंगा तार करके उसमें आथ लगा लेता है तो यूज करने वाले पर डिपेंट करता है ये जो बिजनेस है मैं आपको एक सवाती की बून्द आप लोगों ने सुनी होगी साइद सवाती की बून्द अगर हो किसी साप के मुँ में गिर जाए तो क्या बनता है जहर बनता है साप के मुँ में गिर जाए तो जहर बन जाता है अगर पत्थर पे गिर जाए तो पत्थर पे गिर जाए तो कपूर बनता है और अगर वही बून्द किसी सीप के मुँ में गिर जाए तो मोती बन जाता है और ऐसा बिजनेस आपके पास है अगर ये जिस भी के उपर डालोगे तो मोती ही बनेगा बाकि वो कुछ नहीं बनने वाला है और वो जिन्दगी में सबल हो सकता है